Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Lucknawi Mutton biryani की रेसिपी, जिसके लिए मैंने गैस पर एक कुकर चढ़ा दिया है। अब कुकर में मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ। तो मैं यहाँ दो तरीके के ऑयल मिलाकर ऐड कर रही हूँ, सोयाबीन ऑयल और सरसों का तेल। तो आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो। मैंने यहाँ पर दो तरीके के ऑयल्स को मिक्स करके बिरयानी में डाला है, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप चाहें तो इसे भी ट्राई कर सकते हैं। तो तेल हमने डाल दिया है, अब हम ऑयल को हीट होने देते हैं। तो मीडियम, यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के अनियन लिए थे, जिनको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। और ये हाफ़ के जी मटन है जिसको मैंने धोकर साफ़ कर लिया है। ऑयल यहाँ पर हमारा अच्छे तरीके से हीट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो अनियंस हमने कट करके रखी थी वो। तो ऑयल हमारा हीट हो चुका है, अब हम इसमें प्याज ऐड कर रहे हैं। प्याज ऐड करने के बाद हमें एक चीज़ ध्यान रखनी है कि इस प्याज को हमें कंटिन्यूस चलाते हुए पकाना है और लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक इसका कलर लाना है। और अगर हम इसे छोड़ देंगे और प्याज ज़्यादा ब्राउन हो गया तो इससे हमारी बिरयानी का टेस्ट पूरा ख़राब हो जाएगा। तो ध्यान रहे हमें इसे चलाते हुए ही पकाना है। ये देखिए प्याज ने अपना कलर चेंज करना शुरू कर दिया है। हमें इसे अब इस पॉइंट पर चलाते रहना है कंटिन्यूस। और हाँ, एक बात ध्यान रहे कि ये बिरयानी हमें लेयर वाली बनानी है, तय वाली जिसे हम बिरयानी कहते हैं, तो उस हिसाब से प्रिपरेशन हो रही है। देखिए प्याज ने अपना कलर चेंज करना शुरू कर दिया है और हमें इस पॉइंट पे गैस का फ्लेम मीडियम लो रखना है, जिससे कि प्याज जो है वो ज़्यादा ब्राउन ना हो जाए और जले नहीं। तो हमें इसे कंटिन्यूस चलाते हुए पकाना है। अब इस पॉइंट पे हमें इस प्याज का बहुत ध्यान रखना है, तो बिल्कुल चलाते रहें इसे और चलाते हुए ही इसे पकाना है। ध्यान बिल्कुल प्याज के ऊपर ही रहे हमारा। तो ये देखिए, ये देखिए प्याज ने हमारा कलर चेंज कर लिया है और प्याज गोल्डन ब्राउन होने लगी है। अब इस पॉइंट पे हमें इस प्याज को ऑयल में से निकालना है। तो गैस का फ्लेम हम कर देंगे लो और इस प्याज को अब हम निकाल कर साइड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम लो कर दिया है और अब हम प्याज को निकाल कर साइड करते हैं। तो प्याज को हम मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ और इसका एक्सेस ऑयल निकालने के बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए पूरा एक्सेस ऑयल हमें निकाल लेना है इसी में ही। और अब मैं प्याज को जो है साइड करके ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। ये देखिए हमें प्याज को निकाल के फैला देना है। थोड़ा सा प्याज हम इसमें छोड़ देंगे मटन के लिए। और अब यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ दो तेज़ पत्ते।
तो ये देखिए, मैंने दो तेज़ पत्ते इसी गर्म ऑयल में डाल दिए हैं। और तेज़ पत्ते डालने के बाद हमें इसमें ऐड करना है मटन। और मटर डालने के बाद, मटन ऐड करने के बाद हमें इसे इस ऑयल में कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए भूनना है। पाँच से सात मिनट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ ढाई टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट। और इस पेस्ट को इसमें डालने के बाद हमें इसे अच्छी तरीके से भूनना है, जिससे कि मटन की स्मेल निकल जाए। तो यहाँ पर मैं इसे डालने के बाद हमें इसे कम से कम पाँच से सात मिनट और भूनना है इस जिंजर गार्लिक के पेस्ट के साथ। मटन को जिंजर गार्लिक के साथ भुनते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब इस पॉइंट पर हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट। तो मैं यहाँ पर टू <clears throat> टीस्पून ऐड कर रही हूँ सॉल्ट के। मैंने यहाँ पर टू टीस्पून सॉल्ट ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर सकते हैं, लेकिन सॉल्ट इसमें थोड़ा ज़्यादा ही जाएगा क्योंकि एंड में हमें इन्हें राइस के साथ ऐड करना है, तो आप उस हिसाब से इसमें सॉल्ट ऐड करें। लेकिन हाँ, नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा ही सॉल्ट इसमें जाएगा। मैं डालकर इसे भूनती हूँ। मटन को भुनते हुए देखिए कितना अच्छा सा कलर इसने चेंज कर लिया है। दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हमारे ड्राई स्पाइसेस। तो मैंने यहाँ पर ऐड किया है डेढ़ टीस्पून धनिया का पाउडर और साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी रेड चिली। तो यहाँ पर मैंने वन टीस्पून ऐड करी है रेड चिली। आप यहाँ पर कश्मीरी रेड चिली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने नॉर्मल रेड चिली यहाँ पर ऐड करी है। और इसके बाद ये देखिए मसाले डालते ही कितना अच्छा सा कलर आने लगा है मटन में। और इसके बाद हम इसे दो से तीन मिनट भूनेंगे और भूनने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे वाटर। याद रहे हमें इस मटन को अच्छे से गलाना है, तो हमें उस हिसाब से इसमें पानी ऐड करना है। पानी ऐड करने के बाद हम इसे पाँच से छः सीटी आने तक पकाएंगे। तो चलिए पकाते हैं। पानी ऐड करने के बाद मैंने प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर दिया है और अब हम इसे कम से कम पाँच से छः सीटी आने तक पकाएंगे। और सीटी आने के बाद हमें इसका स्टीम निकालना नहीं है, इसे ऐसे ही बंद रहने देना है। मटन हमारा गल रहा है। मैं यहाँ पर आपको मसाले दिखा देती हूँ। तो मैंने यहाँ पर ली हैं चार बड़ी इलायची, बीस से पच्चीस काली मिर्चें, साथ में मैंने ली है थोड़ी सी सिनेमन स्टिक्स और मैंने यहाँ पे ली है पाँच छोटी इलायची और चार से पाँच लौंग। पाँच सीटी आने के बाद मैंने कुकर को ठंडा होने के बाद खोला है। तो ये देखिए इसकी शक्ल कुछ इस तरीके की है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो जो प्याज मैंने निकाल कर साइड करी थी उसको और जो खड़े मसाले मैंने आपको दिखाए थे उन सबको साथ में डालकर मैंने एक पेस्ट तैयार किया है और इस पेस्ट को अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे से भूनना शुरू करना है। तो मैंने सारा पेस्ट इसमें ऐड कर दिया है और इसको एक अच्छा सा मिक्स देने के बाद मैं इसे भून कर इस कोरमे को बनाकर तैयार करूँगी। तो हमने ये कोरमा बनाया है। ये बिरयानी हमारी कोरमे की तय वाली लखनऊ बिरयानी बन रही है। तो ये देखिए मैंने इसमें मिला दिया है, कितना अच्छा कलर आना चालू हो गया है और अब हम इसे भूनते हैं।
ये देखिए, इसको भुनते हुए तीन से चार मिनट ही हुए हैं और ये देखिए कौरमे में कितना अच्छा कलर आया है। अब हम यहाँ इस पॉइंट पर हम मीट को चेक कर लेते हैं कि मीट हमारा गला है या नहीं। तो ये देखिए, देखने से तो लग रहा है कि गल गया है, लेकिन मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, मीट हमारा कितना अच्छे से गल चुका है। और अब मैं गैस को बंद करती हूँ और कौरमे को करती हूँ साइड। अब हम चलते हैं राइस की प्रिपरेशन की तरफ। तो चलिए कौरमे को बंद करके साइड करते हैं और राइस की प्रिपरेशन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर मैंने एक बड़े भगोने में पानी गर्म होने चढ़ा दिया है। अब पानी हमारा गर्म हो रहा है तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ मसाले। मैंने यहाँ पर चार छोटी इलायची, तीन बड़ी इलायची, चार लौंग, दो तेज़ पत्ते और थोड़ी सी जावित्री इस पानी में ऐड करी है। अब इस पानी को हम गर्म होने देंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट। सॉल्ट हमें इसमें थोड़ा ज़्यादा ही ऐड करना है क्योंकि ये पानी हमें बॉईल होने के बाद स्टेन कर देना है, तो इस हिसाब से हम इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे। सॉल्ट थोड़ा ज़्यादा ही जाएगा क्योंकि पानी बाद में हम इसका निकाल देंगे। एक्सेस वाटर ड्रेन करना है हमें इसका, उस हिसाब से हम इसमें सॉल्ट ऐड करते हैं और इस पानी को हमें बॉईल होने के लिए रख देना है। तो सॉल्ट आप इस अपने हिसाब से ऐड करें। मैं यहाँ चार से पाँच टीस्पून ऐड कर रही हूँ। ये देखिए पानी हमारा खौल चुका है, हमें पानी में बॉईल लाना था। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बासमती चावल। तो ये बासमती राइस को मैंने आधे घंटे पहले सोक करके रख दिया था और ये एक्स्ट्रा लॉन्ग बासमती राइस आता है बिरयानी वाला। याद रहे बिरयानी के लिए हमें बासमती चावलों का ही यूज़ करना है। तो अब हम इसे पानी में ऐड कर देती हूँ मैं और अब इसे हम 80 परसेंट कुक होने तक पकाएंगे। तो चलिए इसका ढक्कन करते हैं बंद और इसे होने देते हैं बॉईल। यहाँ पर देखिए ये चावल हमारे 80 परसेंट कुक हो चुके हैं। अब हम इसको ड्रेन कर कर साइड कर लेंगे और फिर बिरयानी की लेयरिंग स्टार्ट करेंगे। हमें चावलों को 80 परसेंट ही कुक करना है, ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है क्योंकि बाद में हमें इन्हें स्टीम में पकाना है। तो यहाँ पर मैंने चावलों को निकाल कर ड्रेन कर लिया है और अब हम बिरयानी की लेयरिंग स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले लेयर हम राइस की लगाएंगे। यहाँ पर मैंने पहली लेयर का राइस डाला है इसमें और स्लाइस राइस को अच्छे से हम फैलाते रहेंगे। ये देखिए इस तरीके से राइस डालने के बाद हमें इसे पूरे भगोने में अच्छे से फैलाना है। पहली लेयर राइस की, देन सेकंड लेयर हम कौरमे की लगाएंगे। तो पहली लेयर मैंने यहाँ पे राइस की डाली है और अब मैं सेकंड लेयरिंग कौरमे की करती हूँ। कौरमे को भी हमें चारों तरफ अच्छे से फैला के डालना है जिससे कि मसाला हमारे पूरे राइस में अच्छे से मिल जाए। ये देखिए इस तरह से। यहाँ पर मैंने कौरमे की एक लेयर डालने के बाद मैं फिर दोबारा से इसमें अब राइस की लेयर डालूंगी। तो सेकंड लेयर यहाँ पे मैंने राइस की डालना चालू कर दी है। हमें इसे मल्टी लेयर में बनाना है और हम जितनी चाहें अपने हिसाब से लेयर्स लगा सकते हैं।
तीन, चार, जिस हिसाब से आपके पास क्वांटिटी हो आप उस हिसाब से लेयरिंग कर सकते हैं। तो मैं चलिए यहाँ पे लेयरिंग मैं स्टार्ट करती हूँ। फिर मैंने एक लेयर डालने के बाद राइस की मैं फिर दूसरी लेयर कोरमे की इस पर लगा रही हूँ और फिर इसके ऊपर से मैं राइस डालूँगी। बिरयानी की लेयरिंग यहाँ पर मैंने कर दी है। अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो कि इस बिरयानी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैंने देसी घी ले लिया है और इसको मैं फाइनल लेयर के ऊपर डाल रही हूँ। देसी घी बिरयानी में बहुत ज़रूरी है, इससे बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और साथ ही अब मैं इसमें ऐड करूँगी केवड़ा वाटर। तो केवड़े वाटर में ही मैं फ़ूड कलर भी घोल लूँगी। आप कोई भी फ़ूड कलर ले सकते हैं, ऑरेंज, रेड। यहाँ पर मैंने जर्दे वाले कलर का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर मैंने लिया है उसी कट सेम कटोरी में मैंने ले लिया है केवड़ा वाटर और उसमें मैंने मिलाया है जर्दे वाला रंग। आप कोई भी कलर ले सकते हैं, फ़ूड कलर रेड, ऑरेंज, जो आपको पसंद हो। और फिर फाइनली हम इसमें वो ऊपर से ऐड कर देंगे लेयर्स के ऊपर, ताकि वो सारे राइस में अच्छे से मिल जाए। तो हमें इसे खूब फैला कर डालना है इस तरीके से। और फिर देखिए मैंने चारों तरफ से डाल दिया है। और अब हम करते हैं इस, ये देखिए अब मैं करती हूँ इसको बंद। ढक्कन लगाकर हमें इसे करना है स्टीम और 15 से 20 मिनट के लिए इसे भाप आने के लिए पकाना है। यहाँ पर मैंने भगोने के ऊपर एक भारी चीज़ रख, भारी पत्थर रख दिया है। आप कुछ भी रख सकते हैं और इसे स्टीम होने देते हैं। 15 से 20 मिनट के बाद मैंने ढक्कन हटाया। ये देखिए कितना ज़बरदस्त बिरयानी बनकर तैयार हुई है। तो अब मैं करती हूँ इसको प्लेट आउट और आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ किस तरीके की बनी है। बिरयानी हमारी बनकर रेडी है। मैंने इसे रायते और सैलड के साथ सर्व किया है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.